apnatrader में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम doji candlestick के बारे में सीखने वाले हैं कि doji candlestick क्या होता है। आ, ये एक्चुअली ये वीडियो एक सीरीज़ का हिस्सा है जिसमें मैं सारी अलग-अलग तरह की कैंडलस्टिक्स के बारे में मैं डिस्कस कर रहा हूँ। तो इससे पहले मैंने वीडियो बनाया है, आ, अगर आप basic candlestick होती क्या है, क्या उसका ओपनिंग प्राइस, क्लोजिंग प्राइस या हाई या लो candlestick को समझते कैसे हैं वो देखना है तो आपके टॉप राइट में जो वीडियो का लिंक आ रहा है वो प्लेलिस्ट का लिंक है, आप उस पर क्लिक कीजिए। पहला वीडियो वही है कि candlestick, इंडिविजुअल candlestick को आप कैसे समझ सकते हैं। तो उसमें बहुत सारी कैंडलस्टिक्स मैं कवर करने वाला हूँ एक एक करके। तो ये मेरा दूसरा वीडियो है इस सीरीज़ में और इसमें आज मैं कवर करने वाला हूँ doji candlestick, D O J I. तो क्या होती है doji candlestick? सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे सैंपल के लिए मैं दिखा देता हूँ। देखिए ये आपके सामने जो है ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है और ये वन डे का चार्ट है और हर candlestick जो है पाँच मिनट की candlestick है, यानी ये पाँच मिनट का टाइम फ्रेम, ये पाँच मिनट का टाइम फ्रेम, ये पाँच मिनट का टाइम फ्रेम। तो इस तरह से ये पाँच मिनट पे बेस candlestick है और आप इसमें कुछ candlestick देख सकते हैं। जैसे मैं एग्जांपल के लिए एक ये candlestick आप देखिए, ये candlestick आप देखिए, ये candlestick देखिए, ये candlestick देखिए। तो इन कैंडलस्टिक्स में, ये चार कैंडलस्टिक्स में क्या स्पेशलिटी है? एक्चुअली और भी हैं, जैसे आप देखें तो ये भी है, ये भी लगभग वैसी ही है, ये भी एक तरह की candlestick है। इन सब में जो मेन जो एक पॉइंट है वो पॉइंट ये है कि इनका जो ओपनिंग प्राइस है और क्लोजिंग प्राइस है वो लगभग सेम है। तो देखिए जैसे आप इस वाले पर नज़र डालेंगे तो ये जहां ओपन हुई है वहीं क्लोज। इसको मैं थोड़ा जूम कर लेता हूं मैं, जैसे ये मैंने जूम किया तो अब देखिए ये यहाँ पे ओपन हुई है, ये इसका हाईएस्ट पॉइंट है, ये इसका लोएस्ट पॉइंट है और वहीं पे बंद हो गई। तो यानी ये खुला, बीच में मे बी हायर गया, लोअर गया और वहीं पे बंद हो गया, या फिर खुला लोअर गया, हायर गया, वहीं पे बंद हुआ, या खुला लोअर हायर लोअर हायर, लेकिन जहां खुला वहीं बंद हो गया। तो इस तरह की candlestick जिसमें ओपनिंग प्राइस और क्लोजिंग प्राइस सेम होता है उसे हम doji candlestick बोलते हैं। आ, इसे हम थोड़ा सा जो है वो एक एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। तो ये देखिए, ये doji candlestick का एग्जाम्पल है। ये ग्रीन doji है, ये रेड doji है। दोनों में क्या फ़र्क है, सिर्फ आप देखेंगे तो ये यहाँ के कलर का फ़र्क है। तो जैसे हम ग्रीन doji में देखें तो ये यहाँ खुली है और थोड़ी सी ऊपर बंद हुई है। रेड doji देखें तो ये ऊपर यहाँ पे खुली है और थोड़ी सी नीचे। तो मतलब ऑलमोस्ट प्राइस ओपनिंग प्राइस और क्लोजिंग प्राइस जो है वो लगभग सेम है। इसमें ओपनिंग ऊपर है, क्लोजिंग नीचे है, बट ऑलमोस्ट सेम प्राइस है, ठीक है। अब वही बात है कि ओपन यहाँ हुआ है, ऊपर गया होगा, नीचे गया होगा, यहाँ वापस क्लोज हो गया है। ओपन यहाँ हुआ है, ऊपर गया है, नीचे गया है, यहाँ क्लोज हुआ है। तो जिस candlestick में ओपन और क्लोज प्राइस ऑलमोस्ट सेम होता है उसे हम doji candlestick बोलते हैं। तो ये तो सिर्फ नाम हो गया और समझना हो गया कि doji candlestick बोलते किसको है, ठीक है। अब उसका यूज क्या होता है, तो देखिए doji candlestick, इस तरह की जो doji candlestick है वो दिखाती है इनडिसीजन। इनडिसीजन जिसे हम हिंदी में बोलते हैं, या तो हम बोलते हैं दुविधा या असमंजस। आई होप ये वर्ड आप समझते हैं। तो यानी कहीं भी चार्ट में हम दोबारा जो है वो चार्ट पे जाते हैं हमारे, तो आप चार्ट में जब देखेंगे तो आप इस तरह से चार्ट में वन डे का ही चार्ट जो हम पहले जो देख रहे थे, हम वो चार्ट में देखते हैं। जैसे, जैसे ये candlestick आई तो हम इसको देखते हैं। तो अभी देखिए ये ट्रेंड आप देखिए, यहां से ये मार्केट ओपन हुआ है, ये जो है यहां मार्केट ओपन हुआ है और ट्रेंड नीचे की तरफ को जा रहा है, ठीक है। और फिर ये एक doji candle बनी। तो इसका मतलब क्या है कि यहां पे जो बीयर्स जो थे, बुल्स और बीयर्स कौन होते हैं? बुल्स वो होते हैं जो, जो चाहते हैं कि मार्केट ऊपर जाए, उनकी बेट इस तरह से लगी होती है कि मार्केट ऊपर जाए। बीयर्स वो होते हैं जो चाहते हैं कि मार्केट नीचे जाए और वो मार्केट को नीचे की तरफ पुश करते हैं। तो यहां से शुरू से ही मार्केट जो है वो बीयर्स के हाथ में है, बीयर्स स्ट्रांग है, जो मार्केट को नीचे पुश करना चाहते हैं वो स्ट्रांग है। लेकिन जैसे ही यहाँ पे ये कैंडल बनी तो इसका मतलब ये हुआ कि अभी मार्केट थोड़ा असमंजस में आ गया है कि नीचे जाएगा कि नहीं जाएगा। लेकिन इसके बाद वो फिर भी नीचे गया। आप देखिए इसके यहाँ असमंजस में आया, फिर नीचे गया, लेकिन फिर असमंजस में आ गया। देखिए कि बीयर्स इसको और ज्यादा पुश कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। तो ये असमंजस की स्थिति होती है, उसमें ये माना जाता है कि यहां से मार्केट ऊपर को भी जा सकता है और नीचे को भी जा सकता है। दोनों तरफ से बुल्स और बियर बराबर आपस में लड़ाई कर रहे होते हैं। तो देखिए अभी इस वाले से देखिए, यहां से मार्केट ऊपर चला गया और ऊपर फिर आपको एक doji बन गई। इसका मतलब है कि यहां से बुल खींच के इसको ऊपर ले गए, लेकिन ऊपर फिर doji बन गई, तो फिर बुल्स और बियर्स में बराबर फाइट हो रही है। फिर वो नीचे लेके आए, यहाँ फिर doji बन गई, लेकिन फिर भी जो है वो बियर्स ही जीते। तो ये सिर्फ आपको बताता है कि असमंजस की स्थिति है, यानी यहाँ पे बुल्स और बियर्स में बराबर की लड़ाई हो रही है। आप समझे?
यानी यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ है, बुल्स उसको खींच के ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, बियर्स उसको खींच के नीचे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, बुल्स फिर ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं और ये मार्केट पे क्लोज हो गया। यानी इस समय, इस टाइम फ्रेम में ना बुल्स का मार्केट पे कंट्रोल है ना बियर्स का मार्केट पे कंट्रोल है, दोनों बराबर की लड़ाई जो है वो लड़ रहे हैं। ठीक है, तो ये ये इस तरह की कैंडल भी वही है। ये देखिए, इस कैंडल और इस कैंडल में क्या फर्क है, ओपनिंग और क्लोजिंग वही है, लेकिन जब बुल्स और बियर्स की लड़ाई हो रही है तो मार्केट में वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा है। अगर मार्केट में कम वॉलेटिलिटी होती तो ये इतना सा खुल के ऐसे करके बंद हो जाता, लेकिन वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा है, मतलब यहाँ पे इधर गया, इधर गया, इधर गया, इधर गया कर करा के, और बहुत ज्यादा, मतलब बियर्स भी बहुत नीचे तक पुश कर दे रहे हैं, बुल्स ट्राई करके उसको बहुत ऊपर ले जा रहे हैं, बियर फिर नीचे ले जा रहे हैं, तो काफी ज्यादा बुल्स और बियर्स में फाइट हो रही है इसमें, जहां पे आपके विक जो है वो लंबी है। ठीक है, इस तरह की doji candle जहां पे ओपनिंग और क्लोजिंग प्राइस जो है वो सेम हो और विक दोनों तरफ की लगभग लगभग बराबर हो, तो उसे हम बोलते हैं डोजी स्टार। ठीक है, एक्चुअली पांच तरह की जो है वो doji candles होती हैं। पहली कैंडल होती है जिसे हम बोलते हैं डोजी स्टार। डोजी स्टार क्या होता है? दोनों तरफ बराबर की विक, यानी बियर और बुल्स बराबर की लड़ाई लड़ रहे हैं और मार्केट का मोमेंटम स्लो डाउन हो गया है, लेकिन किस तरफ को मार्केट जाएगा ये अभी क्लियर नहीं है। तो इस केस में क्या होता है, बहुत से लोग जो है उनकी एग्जिट स्ट्रेटजी जो होती है कि आपने कुछ ट्रेड लिया हुआ है और आपको एग्जिट करना है। मान लीजिए आपने ट्रेड लिया है कि मार्केट ऊपर जाने से आपको प्रॉफिट हो रहा है और आप देख रहे हैं कि कैंडल इस तरीके से ऊपर ऊपर जो है बनती जा रही है, हम्म लेकिन एक कैंडल अगर यहाँ पे आके और doji बन जाती है तो उस समय हो सकता है, जैसे आपका ट्रेड अभी जो है जो प्रॉफिटेबल है काफी, तो अभी चांस है कि यहाँ पे आपका जो मोमेंटम था, जिस स्पीड से मार्केट ऊपर बढ़ रहा था, वो स्लो हो गया है। अगर स्लो नहीं होता तो वो और इसी तरह की कैंडल बना सकता, तो मोमेंटम स्लो हो गया है। तो अभी पॉसिबिलिटी ये है कि मार्केट ऊपर भी जा सकता है और नीचे भी जा सकता है, तो दोनों तरफ मार्केट जा सकता है। तो ये इस समय में अगर आपको एग्जिट करना है तो आप एग्जिट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये एक जो है मेन जिस चीज के लिए ये यूज होती है कि आपका मोमेंटम स्लो डाउन हो गया है, अगर आप प्रॉफिटेबल हैं और एग्जिट करना चाहें तो this is a good point to exit. ठीक है, अब बात करते हैं कितने तरह की doji candles होती हैं। तो ये आप देखिए, ये आपके doji candles टाइप हैं। जो पहला मैंने आपको बताया वो है डोजी स्टार। ठीक है, डोजी स्टार मतलब ये और ये इक्वल हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा लंबे नहीं हैं। तो मतलब मार्केट में जो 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 उठा पटक है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ा शांत सा मार्केट है, लेकिन मोमेंटम थम गया है, तो इसे बोलते हैं डोजी स्टार। ठीक है, दूसरी जो आपको दिख रही है उसे बोलते हैं लॉन्ग लेग्ड doji, मतलब लंबे पैरों वाली doji candle. इसका क्या है, इसमें भी वही है सेम पहले जैसा कि मार्केट असमंजस में है, मार्केट दुविधा में है, मोमेंटम कम हो गया है, लेकिन मार्केट में वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है, यानी मार्केट में उठापटक बहुत ज़्यादा है। तो ये हो गई दूसरी कैंडल। तीसरी जो कैंडल आपको दिख रही है, इसे मैं तीसरी और चौथी कैंडल जो है वो उनके मैं डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। ये थर्ड है और ये फोर्थ है, इनके मैं डिटेल में जो है वीडियो बनाऊंगा, लेकिन आपको शॉर्ट में मैं समझा देता हूं। इस कैंडल को बोलते हैं dragonfly, dragonfly doji. हम्म, इसमें क्या है, doji क्यों है? क्योंकि ओपनिंग प्राइस और क्लोजिंग प्राइस जो है वो सेम है, इसलिए doji है। लेकिन इसमें स्टोरी क्या है? स्टोरी ये है कि मार्केट जहां खुला उस समय बियर्स हैवी थे, मतलब बियर बहुत स्ट्रांग थे, तो वो मार्केट को खींच के नीचे लेके चले गए। लेकिन इस पॉइंट पे जो बुल्स थे उन्होंने जोर लगाया और वो मार्केट को खींच के वापस ऊपर ले गए। dragonfly doji का क्या होता है कि जब भी मार्केट अगर नीचे आ रहा है, जैसे इस तरह से मान लीजिए कि रेड कैंडल्स जो हैं वो बन रही हैं, इस तरह से रेड कैंडल्स बन रही हैं और फिर उसके बाद एक doji candle बन जाए, तो उसका मतलब है कि अब चांसेस ये हैं कि यहाँ से मार्केट ऊपर जा सकता है। तो reversal of a down trend, तो ये हो गई तीसरी तरह की कैंडल। हमारी चौथी जो कैंडल है वो है gravestone candle. तो बिल्कुल देखिए, dragonfly का बिल्कुल उल्टा है ग्रेवस्टोन, और वो जो है वो क्या दिखाती है कि जब आपका जो अप ट्रेंड चल रहा है इस तरीके से, कोई भी छोटा बड़ा इस तरह का अगर आपका अप ट्रेंड चल रहा है और उसके ऊपर एक gravestone doji बन जाती है, तो वो दिखाता है कि there is a very high probability कि ये जो ट्रेंड जा रहा था वो अब खत्म हो गया है और डाउन ट्रेंड शुरू हो सकता है। तो अप ट्रेंड के एंड में जब ग्रेवस्टोन बनती है तो ट्रेंड रिवर्सल है, या डाउन ट्रेंड के एंड में जब ड्रैगन फ्लाई बनता है तो रिवर्सल है। तो ये ट्रेंड का रिवर्सल दिखाती हैं ये दोनों। ठीक है, चौथा जो कैंडल है इसे बोलते हैं फोर पीस doji.
तो इसमें ये अपर विक और लोअर विक जो है वो ना के बराबर होती है। तो इसका मतलब है कि मार्केट अल्टीमेट इनडिसीजन में है। मतलब मार्केट, जैसे यहाँ पे हम बोलते हैं कि मार्केट इनडिसीजन में है, यहाँ पे अल्टीमेट इनडिसीजन में है कि मार्केट को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि क्या हो रहा है। या दूसरी कंडीशन, दूसरा रीजन ये हो सकता है कि मार्केट में लिक्विडिटी कम है। तो या तो हाईली या इनडिसिसिव या लैक ऑफ लिक्विडिटी, तो ये दो कारण होते हैं इस तरह कैंडल के। तो ये होती है doji candle, mostly indecision, indecision, indecision but very volatile, indecision and lack of volatility, highly indecision and lack of volatility. और ये दोनों जो हैं, ये और ये, ये मैं जो है बाद के वीडियो में मैं डिटेल में कवर करूंगा। लेकिन इनका ये है कि ड्रैगन फ्लाई अगर डाउन टर्न में बनती है तो अप टर्न शुरू हो सकता है, और ग्रेवस्टोन अगर अप मूव में बन रही है एंड में तो डाउन टर्न शुरू हो सकता है। तो ये हो गई हैं guys doji candles. Doji candles इनका ओपनिंग और क्लोजिंग प्राइस सेम होता है। तो मैंने आपको समझाया कि doji candle अगर आपके चार्ट में है तो आप उसका कैसे आउटपुट आप निकाल सकते हैं। जैसे मैं अभी वन डे के चार्ट में अगर मैं इमीडिएटली अभी मैं देखूं तो देखिए यहाँ पे आपको जो है एक कैंडल दिखाई दे रही है। कौन सी कैंडल है ये? ग्रेवस्टोन। तो यहाँ से आप देखिए मार्केट नीचे आ रहा था, लेकिन यहाँ से फिर ऊपर गया क्योंकि ग्रीन कैंडल बनी, लेकिन फिर जो है जो है रिवर्सल होके वापस यहाँ आ गया। यहाँ पे ये ऑलमोस्ट छोटा doji है, फिर रिवर्सल होके इधर गया है। थोड़ा और पीछे अगर हम जाएं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मार्केट नीचे आ, सॉरी, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मार्केट नीचे आ रहा था, यहाँ पे इनडिसीजन की doji बनी, मार्केट फिर ऊपर चला गया। यहाँ फिर इनडिसीजन की doji बनी, मार्केट फिर नीचे आया, यहाँ फिर बनी, लेकिन जरूरी नहीं है कि रिवर्सल हो तो मार्केट फिर नीचे आया और नीचे जा रहा है। तो इस तरह से आप जो है वो doji, और भी बहुत सारी कैंडल्स हैं, मतलब इन सब कैंडल्स के नाम होते हैं, जैसे इसका एक स्पेसिफिक मीनिंग होता है हर तरह की कैंडल का, ये एक स्पेसिफिक टाइप की कैंडल है, तो वो भी हम आगे जो है वो चेक करेंगे। तो सबसे पहले आई होप आपको doji candle समझ में आ गया होगा, और नहीं आया है आपके कुछ भी doji candle के बारे में कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ भी प्रश्न हैं, तो आप कमेंट्स में मेरे से पूछ सकते हैं, मैं उनका सबका आंसर करूंगा। और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। और इन वीडियो से गाइज अगर आपको हेल्प मिल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मुझे इससे पता लगता है कि भाई मैं जो वीडियो बना रहा हूँ उनसे आपको हेल्प मिल रही है। ठीक है, चलिए, thank you very much, have a good day.